ओम नमा सिवाय ओम नमा सिवाय श्रीशिव महापुराणं सतरुद्रसंगितायाम अथचतुस्त्रिन्सोध्यायह सुनर्तक्नट्रा वस्वावतारह नंदीश्वर उवाच सनत कुमार सरवग्या चिवस्य परमात्पना अवतारं स्रण विवो सुनर्तक नटा होयं यदाहिकालिका देवी पार्वतेहिम वत्सुता तेपेतपासु विमुलंबनं गत्वासिवाप्ताय तदाशिवाप्रसन्नोवो तस्यासु तपसो मुने तद ब्रत्त सूपरिक्छार्तं बरम्दातं मुदाय यवसरूपं दर्शयामास तस्या सुप्रीत मानसा बरम्ब्रोहितिचु वाच ताम सिवाम संकरो मुने तच्छुत्वासं वुवचनं द्रश्पात दिरूपमुत्तमं सुजहर्श सिवातिव प्राहतं सुप्रणम्यसा पार्वत्तिवाच यदि प्रसन्नो देवेच मैहम देयो वरो यदि पतिर्भवममे सान कृपाम कुरुममो परी पितुरुग्रहे मया सम्यगम्यते तुदनुग्या गन्तव्यम्बवतानात मत्पितो पार्शुता प्रभो याचस्वमाम ततो विक्छोख्या पयस्च यसासुवम् पितुरुमे सपलं सरवं कुरुम्पृत्याग्रिहास्रमं ततो यतोक्त विदिना कर्तुमर हजिभो प्रभो विवाहम तम्महेसान देवानामकार्य काममे परय विभो निर्विकारो भवान सदा भक्त वत्सल नामाहीत भक्तास्म्यहम सदा नंदीश्वर उवाच इत्यक्तास्च तयासंभोर हेसो भक्त वत्सला तथारिस्थितिवचा अप्रोक्चांतरहितास्वगिर्यम् ययो पार्वत्य पीतता प्रित्या स्वसके भ्याम्यतों वयोन विता जगाम स्वपितरगेयं रूपं कृत्वातु सार्तकं पार्वत्या गमनं सृत्वा मेनया सही माचला परिवारा युतो द्रष्टं स्वसुताम्ताम्ययो मुदा द्रष्ट्वाताम् सु प्रसन्नाश्या मा नया मासत अर ग्रिहम कारया मासत उ प्रित्या महानन्दु महोत्षबं धनम्द दव दुजा दिव्यो मेनांगिरी वरस्तता मंगलम कारया माचा चबी दधनिमादराद तता सुकन्यया सार्द मुवाच प्रांगडे मुदा मेनाच इमवान छैला सैस्नातुम गंगाम जगामस एत स्विन्नंतरे संभोच लीलो बक्त वत्चला सुनर्तक नटो भूत्वा मेनका सन्निदिम्ययो स्रंगंवामेकरे इद्रत्वा दक्षिने डमरूम तता प्रष्टेकंतारक्तवाचा नृत्य गान विशारदा तता स्तो नट रूपव सव मेनका प्रांगडे मुदा चक्रेच सन्रत्यं विविदं गाना गानन चाति मनोहरं स्रंगंच डमरुम् तत्र वादयामास सुद्ध्वनिम्मोल महूतिम् विविदां प्रित्यास चकार मनोहराम तम्द्रष्टुम् नागरा सरवे पुरुशास्च श्त्रियस्तता आजक्मोस सातत्र वाला व्रिद्धा अपिद्रुवं सुद्वा सुगुतं तम्द्रष्टा सुनत्यम्च मनोहराम ससाममो सरवे मेना पीच तदा मने ततो मेना सुरत्नाने स्वर्णपात्रस्थिताने च। तस्मयधातम ययो पृत्यातदूती पृत्यमान्रसाँ तानिना स्वीच将 कारासव विक्षाम चेक्छे सिभाम्चताँ पुनासुनृत्यम गानंच कवतुकाथ करतु मुद्यता मेना तद्वचनम शृत्वाच्ो कोपाते सु विश्मिता विक्चुकं भर्चया माच वैस कर्तो मिये ससाँ एतस्विन्नंतरे तत्र गंगान तोगिरी राध्य यवददर्श पुरतो विक्चुं प्रांगडस स्थम्नराक्रतिम् सुरत्वा मेना मुखाद बृत्तम् तत्सरवं सुचुको पसाँ आग्याम् चकारान उुचरान वहिक्रतुं से विक्चुकं महाग्णेमि वधुस्पर्सं प्रज्वल प्रज्वलंतं सुते जशम् ना ससाक वहिकरतुं कोपितं मुनिसत lucky अता सविक्चुक स्ताताना झानलीला विसारदा दर्शया माससैलाय सप्रभाव मननन्तकं शैलो तद दर्चतं तत्र विष्णो रोप धरं दृतं ततो ब्रह्मा स्वरूपम्च सुर्य रूपम्धत आक्षना ततो दर्चत अप्रातात रुद्र रूपम्माहत्भुतं पार्वते सैतं रम्यं वेशंतं सुते जसं एवंच वहुरूपाणी तत्र दर्चसा सुविष्मितो अथासव विक्षु बर्योई तस्मा तस्यास्य सूतिक्रत विक्षाम्याचे दुरुगाम्ताम नान्य जग्राह किंचना ततस्चांतर्द देविक्षु सुरूपा परमेश्वरा स्वालयं सा जगामाचो दुरुगा वाक्य प्रणो दिताह। तदा बभुव सुग्ज्यानम्मै मेना सैले सयो रपी आवाम सिवोवंच इत्वा गतवां स्वालयं विवो अस्मै देया सुकन्ययं पार्वते सुध पस्वुनी एवं विचार चतयो सिवभक्तिर पूत्पुरा अतो रुद्रो महु उत्तिष्य कृत्वा वक्तमुदाव हम विवाम कृतवान प्रित्या पार्वत्याम्स विधानता इति प्रोक्त स्थुतेताता सुनर्तक नटा होया सिवावतारोहिमया सिव वाक्य प्रपूरका इदमाख्यान मनगं परंभ्यारितं मयाया इत चुनियात प्रित्याचा सुके गतिमाप्नुयात पिति श्रिश्यु महापुराणी तृतियाम सत्रुद्र संगिताम सुनर्तक नटाफ्व सिवावतार वर्णनम नामचतु त्रिंसो ध्याया अथ पंच त्रिंसो ध्याया साधु दुज सिवावतारा नंदीश्वर उवाच्य। सनत कुमार सरवग्या सिवस्य परमात्मना अवतारं स्रण विभो साधु वे सद्धु जावयं मेना हिमालयोर्व भक्ते सिवेग्यात्वा महोत्तमाम चिंतामा पोशुरा सरवे मंत्रया मा सुरादरात एकांत वक्त्या सैलस्ट चेत कन्याम दास्यति संभवे ध्रुवं निर वान्डताम सद्ध्यासं प्राप्ष्यति सिवस्य वै अनन्त रतना धारो सव चेत प्रयास्यति मोक्षताम रत्न गर्वा विदावो मेर मिथ्याईव भविता ध्रुवं अस्थिरत्वं परित्यज्य दिव्यरूपं विधायसा कन्याम सूल वृते दत्वाचि वलोकं गमि विष्यति महादेवस्य सारूप्यम प्राप्य संभोरन उग्रात तत्र वुक्तामा अभोगास्ततो मोक्षम वाप्षति इत्यालोच्य सुरासरवेजक्मरु गुरु गृहम् मुने चक्रु निवेदनम गत्वा गुरु वेश्वार्थ सादका देवा ओचु गुरु हिमा ले ग्रिहम गक्षास्मतकार्य सिद्धय कृत्वा निंदाम महे शस्य गिरी भक्तिम निवारय सुस्रद्या सुताम्धत्वा सिवाय सादिर गुरु लभेत मुक्ति मत्राईव दरन्याम सहितिष्ठतो इति देववचा चृत्वा प्रोवाच च विचार्यतान गुरु वा कश्चिनमत्देच युस्माकम गक्षे छैलांतिकम सुरा संपादय स्वाभिमत महमतत कर्तु मक्षमा अतवा गक्षत सुरा ब्रह्मलोकम सवा सवा तस्मय बृत्तम कथय स्वामस वाकार्यम करिश्यती नंदीश्वरु वाच तक्छुत्वा तेसमालोक्य जग्मुर विध सुरा सरवं निवेदया मासुस्तत बृत्तम कुरुतो विदे अवो चतान विदे शृत्वा तद्वचासु विचिन्त्य वै नाहं करिश्यतन निंदां दुखदां करां सदा सुरा गक्षतकैलासं संतोचयत संकरं प्रस्था पयततम देवं हिमालय ग्रियं प्रति सा समात्म निंदां करो तुवै परनिंदा विनासाय सुनिंदाय ससे मता नंदी सुर्खवाच ततस्ते प्रयोसी ग्रम कैलासं निखिला सुरा सुप्रणम्य सिवं भक्त्या तद वृत्यम निखिला जगू तच्छुत्वा देव वचनं सुईचकार महे सुर दीवान सुया प चैलमोलं माये सो नभिकार वान दंडी छत्रे दिव्य वाचा बिभ्रतिलक मुज्वलं करेश पटिकमा अलाम चा चालक ग्रामं गले ददत जपन्नामा हरे रवक्त्याँ चा दु वेशधरो दुजा हिमा चलम जगा माचो बंदु वर गयिशमन वितं जपन्नामा हरे रवक्त्याचा दुवे सधरो दुजा हिमाचलम जगामाचो बंदु वरगैशमन वितम्तम्च दर्ष्प्लासम अत्तस्ताव सगणोपी हिमालया ननाम दंडवत भोमउ साष्टांगं विदिपूर्वकं तताप प्रक्ष सैलेश सस्तम्धृ जमको भवानिति उवाच सिग्रम विप्रेंद्रास योग गेंद्रम महादरात साधुद्धुज उवाच शाधुद्धुजा सैलाम वैश्टवा परमार्त दर्ष्परो पकारे सरवग्या सरवगामे गुरूर वलाद मया ज्यातं सविज्ञाना स्वस्थाने सैल सत्तमा तच्छनु प्रीतितो वच्मी हित्वादंबंत वांतिकं संकराय सुताम्दातुं तुमिक्षसी निजूद्भवां इमां पत्मा समाम्रम्या मझ्यात कुलसीलिने इयं मतिस्ते सैलेंद्र न युक्तामंगल प्रδα निवोद ज्यानिनां स्चेष्ट नारायन कुलोद्भवा पश्य सैलाधी पत्वंच न तस्य हिको स्थिद्वांधवा बांधवान स्वान प्रयत्ने न प्रक्चमेना चस्वप प्रियाम सरवान्सं प्रक्षयत नेन मेना देन पार्वतिम बिना रोगिने नुसदं सैल कुपत्यम रूचते सदानते पात्रो नुरूपस्च पार्वति दान कर्मडी महाजनाज स्मेर मुकास्रुती मात्राद्भ विष्यती निरास्रया सदासंगो बिरूपो निरुगुनो प्रवाश्रम परिब्रष्ट अस्त्व विज्यात गति सदा ब्रह्मो वाच इत्या दुक्त्वावच श्तत्यम सिवनिंदा परम सही जगाम स्वालयम सिग्रम नाना लीला करा सिवा तच्छुत्वा विप्रवचन मभूतांच तनूतयो विपरीतान अनर्थ परेकिम करिष्या वहिद्रुवं ततो रुद्रो महोते चकृत्वा वक्तमुदावां विवायित्वा गिरिजाम देवकार्यम चकारसा इति प्रोक्तस्तुतेतात सादु वेसो दुजा हुया इमया दिवकार्यकरा प्रभो इदमाख्यान मनगं स्वर्गमायुष्यमुत्तमं या पठेश्रनुया अद्वा पेशा सुखीगति माप्नुयात इति सडसीत्य वताराह ती स्रीशिव महापुराणेत्रतियाम सतरुद्र संगितायाम सादु द्युज सिवावतार वरणनं नाम पंच त्रिंसो ध्यायह। धनुर भृताम वरासुरो विप्रार्चे सर्वसात्रवित ब्रहत्केर्तिर्महाते जाया सर्वस सर्वास्त्र विदुत्तमा धनुर वेदेच वेदेच निश्नान्तम्यम विदुर्बुधा वरिष्टम् चित्र करमाणं द्रोणंच कुलवर्धनं कौरवानांच आचार्य आसिस्वबलतो दुजब महारतिच विक्याता चट्सु कौरव मद्यता साहायार्त कौरवानांच तेपेपिपुलं तपाशिव मुद्यस्य पुत्रार्तं द्रोणा चार्यो दुजो तमा तता प्रसन्नो भगवांचंकरो बक्त वत्सला आविरभवुव परुतो द्रूनस्यमुनिशत्तमा तम् द्रष्ट्वास दिजो द्रूनस्तुष्टा वासु प्रणम्यतं महाप्रसन्न रदयो नतका सुकृतांजली तश्यस्तुत्याच तपसासं तुष्टा संकरह तक्षुत्वा संभु वचनम द्रोणा प्राहात सन्नता स्वांस जम्तनयम देई सर्वाजियम महाबलं तक्षुत्वा द्रोण वचनम संभु प्रोचेत था स्विती अभूधन तरैत स्थात कउत की सुक क्रन्मुने द्रोणो पगक्षत स्वम्धाम महारिष्टो गतब्रमा स्वपत्नै कतयामाचा तद्रत्तम्च कलम्मुदा अथावसरमासाद्य रुद्राचरवांतका प्रवस्वांसेनातनयो जग्ये द्रोणस्यच महाबला अस्वस्थामेति विख्यातास बभू अचितव मुने प्रवीराकंज पत्राक्छा सत्रु पक्षक्छा यंकराज यो भारतेरणे ख्याता पितुराग्याम वाप्यच सहाय कृद्बभुवात कउरवाना महाबला यमा स्रित्य महावीरं कौरवाजु महावला वीष्मादयो बभु उस्ते जेया अपि दिवाव कसां यत बयात पांडवा सरवे कौरवान जेतु मक्षमा आसन अष्टा महावीरा अपि सरवेच कुविदा कृष्णो पदेशता संभो स्तपा कृत्वाति दारुणं प्राप्यचास्त्रं समु संभु वरा जिग्येता नर्जुनस्तता अस्वस्था मा महावेरो महादेवां सजो मुनेत था पेतदव भक्तिवसा स्वप्रताप मदर सयत बिनाष्य पांडव सुतां सिक्षिता नपियत नता कृष्णादि विर्मावीरेर जनिवार्य बला परै पुत्र सोके न विकल मापतंतं तमर्जुनं रथे नाच्युत वन्तं मेद्रश्प्रासच पराद्रवत अस्त्रं ब्रम्म सिरो नाम तदुपर्य स्रिजत्स ही तता प्रादुरगो तेजा प्रचंडं सर्वतो दिशं प्राणा पदम अभिप्रेक्च सोर्जुना क्लेश सैयुता वाच कृष्णं विकलांतो नस्ततेजा महा भया अर्जुन वाच किमिदं स्वित्कुतो वेते क्रिष्ण क्रिष्णन वेध्म्यहं सर्वतो मुखमायाते तेजस्चेदं सुदु सहं नंदीश्वर वाच सुरुत्वार्जुन वचस्चेदं सक्रिष्णा सैवसत्तमा दद्यो सिवं सदारंच प्रत्याहारार्जुन मादरात क्रिष्ण वुवाच वेत्थेदं द्रोन पुत्रस्य ब्रामस्त्रं महोलवणं नहिस्यान्यतमं किंचिद अस्त्रं प्रत्यवकर्षनं सिवं स्मर्दृतं संभुं स्वप्रभुं भक्त रक्षकं येनदत्तम् मिते स्वास्त्रम् सर्वत्कार्य करंपरं जैयस्त्रतेज उन्नत्दम् तम्तक्चै वास्त्रतेज सा इत्युक्त्वाच स्वयं क्रश्नासिवं दद्योत दर्थका तक्षुत्वाक्रश्न वचनं पार्थास्मृत्वासिवं रदीस्प्रिष्ट्वापस्तं प प्रिजसा सद्यासम साम्यन महा मुने, मस्थामा हेतदास्चर्य सर्वचित्रम ये सिवे, यास सक्त्याखिलं विश्वं स्रजत्यवति हन्त्यजा, अस्षस्थामा ततो ज्यात्वा भृत्तमे तच्छिवां सजा, सैवम्न विभ्यते केंचे च्छिवे, चातुष्ट धेर उडिरिदं विश्वं क्रिष्णं कर्तुम पांडवं, उत्तरागर्व गंबालं नासितुम्मन आददे ब्रह्मास्त्र मनिवार्यं तद अन्ने रस्त्रेर महा प्रभं, उत्तरागर्व मुद्धिष्या चिक्षे पस महा प्रभु ततस्च सूतराजेश्नुर्वदुर्विकल मानसा, क्रिष्णं तुष्टाव लक्ष्मे सम्दैय माना तदस्त्रता, तता क्रिष्णा सिवं ध्यात्वारिदा, नुत्वा प्रणम्यचा, अपांडव मिदं करतुम् द्रौने रस्त्रम बुद्यता, सुरक्षार्थेंद् दत्तेन तदस्त्रेन सुवर्चसा, सुदर्सनेन तस्यास्य व्यधाद्रक्षाम सिवागया, स्वरूपम संकरादे सात्कृतं, सैव वरेनहा, क्रिष्णेन चरितं ज्यात्वा, विमनस्का सनै रभूत, तता सक्रिष्णा प्रितात्मा पांडवां सकलानपी, अपातयत दुस्त येत अश्य सहिवरार अथ द्रोंडे प्रसनात्मा पांडवान कृष्न मेवचा ननाना वरांददव प्रेत्या नाना वरांददव प्रेत्या सो स्वतामानु ग्रयच इथम्मय सुरस्तात चक्रे लेलाम पराम प्रभु अवतिर यह चितव द्रौणी रूपेड मुनिसत्तमा सिवावतारो स्वस्थामा महावल पराक्रमा त्रैलोक्य सुकदो उध्यापी वर्तते जान्न वीतते अस्वस्थामा वतारास्ते वर्निता संकर प्रभो सर्वसिद्धिकर अश्चापी वक्ता वेष्ट फलप्रदाय इदम स्रण याद भक्ता कीर्त येद्वा समाहिता ससिद्यम प्राप्नू याद इष्ट मन्तेश सिवपुरं ब्रजीत इति स्रेश्यु महापुराणे तृतियाम सतरुद्र संगिताम अस्वस्थामा सिवावतार वर्नुम नामसक्त्रिंसो ध्यायः ओम नमह सिवाई ओम नमह सिवाई